Hello and welcome to the extra class English. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं आपकी poem the road not taken by Robert Frost. लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है सो अभी के अभी जाओ एंड सब्सक्राइब कर लो, बिकॉज ऐसी ही और वीडियोस इसी चैनल पर आपके लिए आती रहेंगी। सो पोएट की अगर बात करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा फेमस अमेरिकन पोएट हैं एंड उनकी ये poem the road not taken भी उतनी ही ज़्यादा फेमस है। तो इस पोएम के थ्रू मेन जो मैसेज देना चाहते हैं पोएट वो यही है कि हमारी लाइफ में हम जो भी चॉइसेस चुनते हैं या जो भी हम डिसीजन लेते हैं वो हमारे फ्यूचर पे इम्पैक्ट करता है एंड वही सारा डिफरेंस बनाता है, यानी कि उसी पे सब कुछ डिपेंड करता है। तो ये चॉइसेस हम कैसे लें ये हम पे डिपेंड करता है। सो, चलिए देखते हैं इसकी लाइन बाय लाइन समरी, कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स और लिटरेरी डिवाइसेस। सो पोएम शुरू होती है, Two roads diverged in a yellow wood, and sorry I could not travel both and be one traveler. Long I stood and looked down one as far as I could to where it bent in the undergrowth. So first and foremost हमें मतलब समझना है क्या कह रहे हैं ये, two roads diverged in yellow wood. So poet basically पैदल जा रहे हैं एंड जाते हैं तो देखते हैं दो रास्ते हैं। ये येलो वुड्स का मतलब क्या हुआ, फॉरेस्ट्स में। एंड येलो क्यों? क्योंकि ये जो सीज़न है जिसमें ये जा रहे हैं, चल रहे हैं, वो सीज़न है ऑटम का। आप देखते हैं उस टाइम पे लीव्स का जो कलर है वो बदल जाता है, ऑरेंजिश येलोइश सा हो जाता है, है ना। तो वही इनका मतलब है two roads diverged in yellow wood. तो वहाँ पे दो रास्ते जा रहे हैं, एक सपोज इधर को जा रहा होगा, एक दूसरी तरफ जा रहा होगा। And sorry I could not travel both. So poet कह रहे हैं कि वो दोनों रास्ते तो ट्रैवल नहीं कर सकते क्योंकि वो एक ही इंसान है और एक इंसान दो जगहों पे सेम टाइम पे नहीं हो सकता। एंड कह रहे हैं and look down one as far as I could. So वो उधर ही खड़े होकर दोनों रोड्स को देखते हैं, जहाँ तक उनकी नज़र आती है, जाती है, जहाँ तक वो देख सकते हैं उन दोनों रोड्स को, वो देखते हैं कि इन दोनों में से वो कौन से बेसिकली रोड पे ट्रैवल करें। नेक्स्ट है then took the other just as fair and having perhaps the better claim because it was grassy and wanted wear, though as for that the passing there had worn them really about the same. तो इसका मतलब क्या हुआ, पोएट कहते हैं कि दो दोनों रास्ते हैं, ऑल्दो एक जैसे ही लिखते हैं, लेकिन फिर भी अगर मुझे बेटर क्लेम करना हो, अगर मुझे बताना हो तो मुझे वो वाला रास्ता लगता है जो रोड जहाँ पे लोग ज़्यादा गए नहीं हैं। और उनको कैसे पता होता है कि दूसरे रोड पे ज़्यादा लोग गए नहीं हैं? क्योंकि वो कहते हैं यहाँ पे कि because it was grassy and wanted wear, मतलब वो इतना नया है, जो ग्रास है वैसी की वैसी है, फ्रेश है, ऐसे नहीं है जैसे कि हम कभी भी हम चलते हैं ऐसे रास्ते पे, अगर हम कच्चे रास्ते पे चलते हैं, सपोज वहाँ पे ग्रास होती है, ठीक है, तो हमारे पैरों के नीचे कुचल जाती है, है ना। तो वही ये कह रहे हैं कि उसकी, उस रोड की जो ग्रास थी वो बिल्कुल फ्रेश लग रही थी एंड वांटेड वियर, मतलब ऐसा लग रहा था किसी ने कभी यूज़ नहीं किया है उस रोड को। तो though as for that the passing there had worn them really about the same. So यही कहते हैं कि जो लोग वहाँ से जाते होंगे, मुझे नहीं लगता कि वो ये वाला रास्ता लेते होंगे, मुझे लगता है ये दूसरा रास्ता लेते होंगे। तो यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट बात जो आपको समझनी है वो यही है कि पोएट यहाँ पे सिर्फ रास्ते की बात नहीं कर रहे हैं, वो यहाँ पे बात कर रहे हैं आपकी लाइफ में चॉइसेस की, कि आपकी लाइफ में भी ऐसे बहुत सारे टाइम्स आते हैं जब आपको एक डिसीजन लेना पड़ता है, चूज़ करना पड़ता है, एंड जो आप रास्ता चुनते हो फिर आपको उसी पे चलना पड़ता है, ठीक है। Next, and both that morning equally lay in leaves no step had trodden back. Oh, I kept the first for another day, yet knowing how way leads on to way, I doubted if I should ever come back. So, इसका मतलब क्या है? तो पोएट कहते हैं उस सुबह जब मैं वहाँ खड़ा था और मैंने इन दोनों रोड्स को देखा कि ये ऑपोजिट डायरेक्शंस में जा रहे हैं, ठीक है, ऑल्दो अगर उसको मैं और ज़्यादा पास जाके देखूं तो मुझे पता चलता है कि हाँ इस रास्ते को लोगों ने यूज़ किया है, इस रास्ते को लोगों ने यूज़ नहीं किया है। लेकिन उस सुबह अगर मैं उसको नॉर्मली देख रहा हूँ तो दोनों एक जैसे ही लग रहे हैं, एक बराबर ही लग रहे हैं। एंड मुझे ये बात पता है कि एक रास्ता दूसरे रास्ते को लीड करता है, मतलब कि अगर आपने अपनी लाइफ में कोई भी चॉइस बना ली है तो डेफिनेटली वो आपके फ्यूचर पे इम्पैक्ट करेगी, या आपके जो फ्यूचर के डिसीजन होंगे वो उसके अकॉर्डिंगली ही होंगे। तो यही पोएट कह रहे हैं कि एक बार जो मैंने रास्ता ले लिया, मुझे नहीं लगता मैं वापस आ सकता हूँ, ऑल्दो कि मैंने जो दूसरा रोड है उसको किसी और दिन के लिए बचा के रखा है। सो वो कहते हैं कि उन्होंने वो वाला रास्ता चुना है जहाँ पे कम लोग गए हैं, ठीक है, एंड उन्हें इस बात का पता है कि एक रास्ता दूसरे रास्ते को लीड करता है, एंड जो ये दूसरा रास्ता उन्होंने नहीं चुना वो कहते हैं ये मैंने किसी और दिन के लिए बचा के रखा है, लेकिन फिर मुझे ऐसा लगता है कि शायद मैं इस रास्ते के पे कभी ट्रैवल नहीं कर पाऊँगा क्योंकि वो रास्ता कहीं मुझे छोड़ेगा, है ना, दैट विल लीड समवेयर। तो यही वो समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि आप एक बार जो अपनी लाइफ में डिसीजन ले लेते हो, आप पीछे जाके वापस मुड़ के उस डिसीजन को बदल नहीं सकते, ठीक है। Next, I shall be telling this with a sigh, somewhere ages and ages hence, two roads diverged in a wood, and I, I took the one less traveled by, and that has made all the difference. So, ये जो लास्ट स्टैंजा है, पोएट क्या कह रहे हैं कि अब मैं ये साई के साथ बताऊंगा, मतलब आप कह सकते हैं यहाँ पे ये एक रिलीफ के साथ बता रहे हैं कि बेसिकली कभी किसी एजेस में मैंने ये जो दूसरा रास्ता था, the road that was less travelled, मतलब जिसको बहुत सारे लोगों ने नहीं चुना था, मैं उस रास्ते पे गया था और इस रास्ते को चुनने से ही आज जो है जहाँ तक मैं पहुँचा हूँ वो सारी चीज़ें पॉसिबल हो पाई हैं। That has made all the difference, मतलब कि आपकी चॉइस ही सारा डिफरेंस बनाती है, आपकी चॉइस ही हर एक फ्यूचर में जो भी आपके साथ होने वाला है, क्या होगा, उस चीज़ को डिसाइड करती है, है ना। तो यही कह रहे हैं वो कि वो आज से बहुत टाइम बाद बताएंगे एक साय के साथ कि मैंने तो वो वाला रास्ता चुना था जहाँ पे बहुत सारे लोग ट्रैवल नहीं कर रहे थे, and that has made all the difference. So अगर मैं नटशेल में इसकी बात करूँ आपको, तो यही बताना चाह रहे हैं पोएट, ये जो दो रास्ते हैं, ठीक है, वो तो फिजिकली बता रहे हैं आपको कि वहाँ पे गए, दो रास्ते अलग जगह पे थे, एक ऑपोजिट डायरेक्शन में, दूसरा ऑपोजिट डायरेक्शन में, है ना। लेकिन वो ये बता रहे हैं कि ये जो दो रास्ते हैं, ये रास्ते हैं ज़िंदगी के ऑफ लाइफ। एंड एक बार जो आप रास्ता चुन लेते हो, ठीक है, उसके बाद आपको उस पर चलना ही पड़ता है, आप वापस पीछे मुड़ के अपने डिसीजंस को बिल्कुल भी ठीक नहीं कर सकते। तो क्योंकि एक डिसीजन दूसरे डिसीजन पे लीड करता है, फिर तीसरे डिसीजन पे लीड करता है, तो आगे से आगे ही बढ़ते जाते हैं, हम पीछे नहीं जाते कभी। एंड वही जो एक हम डिसीजन लेते हैं वही डिसाइड करता है हमारी आगे की लाइफ को भी। सो, चलिए देखते हैं अब इसके हम लिटरेरी डिवाइसेस जो इस पोएम में यूज़ हुए हैं। सो, अगर हम इसमें बात करते हैं लिटरेरी डिवाइसेस की, तो सबसे पहले सिंबॉलिज्म, यानी कि यहाँ पे ये पोएम किस चीज़ को आप कह सकते हैं सिंबलाइज कर रही है। जैसे मैंने आपको अभी बताया था कि ये जो दो रास्तों की बात कर रहे हैं पोएट, कि मैं वहाँ खड़ा था, मुझे दोनों रास्ते दिखे, डाइवर्ज्ड इन वुड्स, तो ये रास्ते क्या हैं, basically they are the ways of life. तो ये रोड्स सिंबलाइज कर रहे हैं टू वेज ऑफ लाइफ को, ठीक है। सेकेंड यूज हुई है यहाँ पे एलिट्रेशन। आप देख सकते हैं एलिट्रेशन का मतलब क्या होता है। एलिट्रेशन का मतलब है कि दो वर्ड्स जिनके जो फर्स्ट लेटर्स हैं वो सेम हैं और क्लोजली प्लेस्ड हैं। तो जैसे कि हमने देखा वांटेड वियर, ठीक है, एंड उसके साथ साथ हम कौन से देखते हैं, हम देखते हैं दो दैट या फिर फर्स्ट फॉर, ठीक है, हम देखते हैं F F T T, right, इस तरीके से डब्ल्यू डब्ल्यू, ये दोनों रिपीटेड हैं। अब नेक्स्ट हम आते हैं रेपिटेशन पे। रेपिटेशन हम देखते हैं ages and ages, last stanza में हम देखते हैं, सो एजेस वर्ड को रिपीट किया गया है। सो एलिट्रेशन का मतलब होता है कि फर्स्ट लेटर सेम है, ठीक है, यहाँ पे हम देखते हैं पूरा जो वर्ड है वो सेम है एंड रिपीट किया गया है। एंड देन एक और लाइन है यहाँ पे जो हम देखते हैं रिपीट होती है, एंड वो लाइन है कौन सी, two roads diverge in a wood. हम देखते हैं ना फर्स्ट स्टैंजा में भी एंड देन हम देखते हैं लास्ट वाले में भी, ठीक है। एंड इसकी जो राइम स्कीम है वो क्या है, A B A A B.
अब देखते हैं इसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपकी बुक में भी गिवन है, उनके आंसर्स क्या हैं, लेट्स सी। सो जो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका वो ये है, where does the traveller find himself, what problem does he face. यहाँ पे ट्रैवलर कौन है? पोएट है। तो बेसिकली ट्रैवल अपने आप को कहाँ देखते हैं? ट्रैवलर, ट्रैवलर अपने आप को देखते हैं कि वो एक पाथ पे खड़े हैं, ठीक है, इन द वुड्स, जहाँ पे जो रास्ते हैं वो कहाँ पे जा रहे हैं? ऑपोजिट डायरेक्शन में है, they are diverge. So he is in what problem? He is in problem कि उसको कौन सा वे चूज करना है। He is in dilemma of choosing the right way, he don't know which way he has to choose, so यही उनको चूज करना है, ठीक है। वो unable to decide, he is not able to decide, उनको समझ नहीं आ रहा कौन सा रास्ता चूज करें। सेकेंड क्वेश्चन है, discuss what these phrases mean to you. Yellow wood, yellow wood का मतलब जैसे मैंने आपको बताया था, वुड है फॉरेस्ट का रेफरेंस, ठीक है, and yellow season of autumn, क्योंकि कलर जो है लीफ का वो चेंज हो जाता है। सेकेंड है it was grassy and wanted wear, मतलब कि रास्ते पे बहुत ज़्यादा घास थी, ग्रास थी, एंड वांटेड वियर मतलब किसी ने उसको यूज़ नहीं कर रखा था, ठीक है, किसी ने उस पर वॉक नहीं किया था, ज़्यादा लोगों ने उस स्टेप, उस रास्ते को चूज़ नहीं किया था। नेक्स्ट आता है द पासिंग देयर, मतलब कि जैसे ही वो उस रास्ते से जा रहे थे, it means when he walked over the path that he had chosen, ठीक है। Next, leaves no step had trodden back, मतलब उस जगह पे जिस रास्ते पे वो जा रहे थे उन्होंने देखा कि ट्रॉडन उन लीव्स पे किसी ने स्टेप नहीं कर रखा था। स्टेप करते हैं जब सूखे पत्ते होते हैं, जब उस पर आप स्टेप करोगे तो वो ऑब्वियसली लीव बिखर सी जाती है, अब देखते हैं वो क्रश हो जाती है, ठीक है। सो, अब नेक्स्ट वो कहते हैं how way leads on to way, मतलब उन्होंने एक रास्ता ले लिया एंड अब वो सोचते हैं कि इस रास्ते से वापस शायद वो नहीं आ पाएंगे क्योंकि one way leads to another and same goes with the life choice also, कि हम जो एक बार चॉइस कर लेते हैं वापस जाके हम उसे चेंज नहीं कर सकते। नेक्स्ट है is there any difference between the two roads as the poets describe them in two, in stanza 2 and stanza 3। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सो बेसिकली हम देखते हैं, कहते हैं कि दोनों वैसे तो उनको एक जैसे लगते हैं, two paths they think are familiar, लेकिन बिगनिंग में उनको ऐसा लगता है कि एक रास्ता उसमें से ऐसा है जिस पे लोगों ने शायद ज़्यादा ट्रैवल नहीं किया एंड इसीलिए वो उस रास्ते पे जाते हैं। लेकिन जैसे ही वो उस रास्ते पे जाते हैं उन्हें क्या समझ आता है कि ये ऑलमोस्ट सिमिलर है दूसरे रास्ते की तरह ही, ठीक है। नेक्स्ट है in the last two lines of the poem. अब इन फर्स्ट इन स्टैंजास 2 एंड 3 हमने देख लिया ये वाली बात। लास्ट टू लाइंस में बेसिकली वो कहते हैं कि पोएट कहते हैं जो उनका इनिशियल डिसीजन था, ठीक है, जब उन्होंने सोचा कि ये रास्ता दूसरा है, उन्होंने डिफरेंट रास्ता चुना, तो उनको ये बात रियलाइज़ होती है कि नहीं, ये जो रास्ता है ये कम लोगों ने चूज़ किया है। तो देखो यहाँ पे कॉन्ट्रडिक्शन है। कॉन्ट्रडिक्शन मतलब यहाँ पे दो अपोजिंग व्यूज़ देख रहे हैं। हम देखते हैं कि सेकंड स्टैंजा और थर्ड स्टैंजा में पोएट कहते हैं जस्ट एज फेयर, मतलब बिल्कुल उसी की तरह है, ऑलमोस्ट सिमिलर है। जब उन्होंने वो चूज़ कर लिया वे और थोड़ी आगे जाते हैं तो उनको लगता है कि शायद ये दूसरे रास्ते की तरह ही है, लेकिन फाइनली जब वो उस पर चलते हैं एंड हम लास्ट स्टैंजा पे पहुंचते हैं तो हम देखते हैं कि वो ये कह रहे हैं कि ये जो रोड है ये लेस ट्रैवल्ड है, यहाँ पे बहुत कम लोगों ने इस चॉइस को चुना था एंड यही हम डिफरेंस देखते हैं। ठीक है, सो यही चीज़ आपको लिखनी है in this question. Last question जो इससे आ सकता है वो ये है कि आपको क्या लगता है कि पोएट ने जो लास्ट बेसिकली लाइन लिखी है उससे पोएट खुश है अपने रास्ते से या नहीं। सो बेसिकली आपको इसके दो मतलब लिखने हैं। एक तो कि हाँ वो खुश होंगे क्योंकि हमें श्योरिटी नहीं है ना, इसीलिए कि मे बी वो खुश हो क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि जो दूसरा रास्ता जो उन्होंने चुना वो काफ़ी कम लोगों ने चुना था एंड अब आप देख सकते हैं Robert Frost कितने बड़े पोएट हैं, सो मे बी शायद वो उनके लिए अच्छा हो। एंड हम दूसरी तरफ देखते हैं कि वो विद अ साय बोलते हैं ये बात कि मतलब मे बी थक हार के बोलते हैं ये बात कि मैंने ये रास्ता चुना एंड इसीलिए आज मैं यहाँ पे हूँ। सो आपको इसके दो व्यूज़ देने हैं। So that's all for this video. इस वीडियो के लिए इतना ही। मैंने आपको बताई इसकी समरी, मैंने आपको बताई इसके क्या, मैंने आपको बताया इसके लिटरेरी डिवाइसेस एंड उसके साथ इसके question answers. So until the next video, keep practicing, keep learning and make sure आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है और कमेंट करके मुझे बताओ कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और अगर किसी पर्टिकुलर चैप्टर की वीडियो आप चाहते हो तो भूलना मत हमें कमेंट सेक्शन में बताना। So until that, keep practicing, keep learning.